हेलो फ्रेंड्स, हम लोग ऋग्वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ऋग्वैदिक पीरियड 1500 बीसी से 1000 बीसी तक रहा। इसके बाद लेटर वैदिक पीरियड 1000 बीसी से 600 बीसी तक रहा। ऋग्वैदिक पीरियड के दौरान पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को पढ़ते हुए हमने देखा था कि जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल यूनिट थी वो थी जन। जन काफ़ी सारे वीसुओं से मिलकर बनी होती थी और वीसु बने होते थे कई सारे ग्रामों से मिलकर, और हर ग्राम में कई सारे कुल होते थे। और ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट करती थी 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक। इसके बाद लेटर वैदिक पीरियड में इस तरह के कई सारे जन एक साथ मिले, जिससे एक लार्जर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म होनी शुरू हुई, जिन्हें जनपद कहा गया। जन का मतलब होता है पीपल और पद का मतलब होता है फुट। तो जनपद का मतलब हुआ फुट होल्ड ऑफ पीपल। इससे हमें ये पता चलता है कि अब ये लोग एक जगह सेटल हो रहे थे और एक जनपद की अपनी एक टेरिटोरियल बाउंड्री होती थी। जनपद को राष्ट्र भी कहा जा सकता है और इन जनपद के किंग के पास इंक्रीज्ड अथॉरिटी हुआ करती थी, जिसके रीजंस को हम लोग पिछली वीडियोस में ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो हम देख सकते हैं कि लेटर वैदिक पीरियड के दौरान बहुत सारे जनपद क्रिएट हो चुके थे। ऐसे में इन जनपद में आपस में काफ़ी ज़्यादा फाइट्स भी हुआ करती थी और ऑब्वियस सी बात है कि इन फाइट्स के अंत में किसी की हार होती थी तो किसी की जीत। ऐसे में जो भी राजा हारता था उसे जीतने वाले राजा को ट्रिब्यूट देना होता था। बट गौर करने वाली बात यह है कि कोई भी राजा जीतने के बाद हारे हुए राजा की लैंड को एक्वायर नहीं करता था। तो यहाँ पर इस रीज़न को समझना ज़रूरी है कि जीतने वाला राजा हारने वाले राजा की लैंड को एक्वायर क्यों नहीं करता था। तो होता क्या था कि जनपद में जितने भी लोग हैं वो अपनी लैंड को कल्टीवेट करते थे और उससे जो भी धन प्राप्त होता था उसका एक हिस्सा उन्हें टैक्स की फॉर्म में राजा को देना होता था। बट ये जो टैक्स है वो ट्रिब्यूट से काफ़ी कम है, तो इसीलिए राजा हमेशा ये प्रेफर करता था कि वो जीतने के बाद हारे हुए राजा से ट्रिब्यूट लेगा। ये सिस्टम 600 बीसी तक चला, बट सिक्स सेंचुरी बीसी की शुरुआत में आयरन टेक्नोलॉजी में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इतनी तेज़ी से हो रहे थे कि अब आयरन टूल्स का इस्तेमाल काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगा। एग्रीकल्चर के फील्ड में भी नए नए एडवांस टूल्स बनाए गए और इसका बेनिफिट ये हुआ कि अब कम एफर्ट्स के साथ ही ज़्यादा क्रॉप्स को ग्रो किया जा सकता था। इसकी वजह से राजा को अब ज़्यादा टैक्स मिल पा रहा था और क्योंकि ये टैक्स रेगुलर पेमेंट थी तो अब ये ट्रिब्यूट लेने के बजाय इस रेगुलर टैक्स को लेना ही एक बेटर डील समझा जा रहा था। इसीलिए जीतने वाला राजा अब हारे हुए राजा की जनपद को भी अपनी टेरिटरी का पार्ट बना लेता था। इस तरह देखते ही देखते कई सारे राजाओं ने अपने अंडर में एक से ज़्यादा जनपदों को एक्वायर कर लिया और इस तरह कई सारे जनपदों को मिलाकर बनी महाजनपद।
कहा जाता है कि बुद्ध के समय में ऐसी 16 महाजनपद एग्जिस्ट करती थी और ये बात लिखी हुई है सुत पीतक के अंगुत्तर निकाय में। तो चलिए देखते हैं कि ये 16 महाजनपद कौन-कौन सी थी। तो अंगुत्तर निकाय में जिन 16 महाजनपदों का नाम मेंशन्ड है वो हैं काम्बोज, गांधार, कुरु, पांचाल, कौशल, मल्लाज, वृजी, मत्स्य, सुरसेना, अवंती, छेदी, वत्स, काशी, मगध, अंग और अस्मक। शुरुआत में काशी महाजनपद सबसे पावरफुल महाजनपद थी। इसकी कैपिटल वाराणसी में थी और काशी की अपने आप में काफ़ी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस थी क्योंकि ये एक टेक्सटाइल मैन्युफैक्चर सेंटर की तरह उभर रहा था। कहा जाता है कि बुद्धा के जो रोब्स थे, वो जो कपड़े पहनते थे ऑरेंज ब्राउन कलर के, जिन्हें काश्य भी कहा जाता है, वो रोब्स काशी में ही मैन्युफैक्चर होते थे। इसके बाद आता है कौशल महाजनपद। कौशल तीन डायरेक्शंस में नदियों से घिरा हुआ था। वेस्ट में गोमती, साउथ में सियांदिका जिसे साई भी कहा जाता है, ईस्ट में गंडक रिवर और नॉर्थ साइड में नेपाल हिल्स तक ये एक्सटेंडेड था। इसकी राजधानी अयोध्या सरयू नदी के किनारे थी और ये वही एरिया है जहाँ पर आज उत्तर प्रदेश है। अब बात करते हैं अंग महाजनपद की। अंग और मगध को रिवर चंपा सेपरेट करती है और इसीलिए इसकी कैपिटल को भी चंपा कहा जाता है क्योंकि ये चंपा रिवर के बैंक्स पर ही थी। अंग महाजनपद को उसकी वेल्थ और कॉमर्स के लिए जाना जाता था और ये आज के बिहार के मुंगेर और भागलपुर वाला एरिया है। अब बात करते हैं मगध की, जो कि उस एरिया में है जहाँ पर आज की डेट में बिहार का पटना और गया डिस्ट्रिक्ट है। इसके नॉर्थ में गंगा रिवर थी, वेस्ट में सोन रिवर और ईस्ट में चंपा रिवर और इसकी कैपिटल राजगिरा थी, जिसे इम्प्रेग्नेबल माना जाता था, मतलब जिसको दुश्मन भेद नहीं सकता। ऐसा इसलिए क्योंकि ये पांच हिल से घिरी हुई थी और इसीलिए इसे गिरिराज भी कहा जाता है। नेक्स्ट है वृजी, जो कि गंगा के नॉर्थ में है और उसके ऊपर इसकी टेरिटरी नेपाल हिल्स तक एक्सटेंड करती थी। इसके वेस्ट में रिवर गंडक हुआ करती थी, जो इसे मल्लास जनपद से सेपरेट करती है। वृजी को आठ कुलों की कॉन्फेडरेशन कहा जाता है, जिसमें विदेहाज, लिच्छवी, जिनात्रिका और वृजी जैसी क्लैन रहा करती थी। इनिशियली यहाँ पर एक मोनार्की का रूल हुआ करता था, बट मोनार्की का रूल डिक्लाइन हुआ और अल्टीमेटली यहाँ पर एक नॉन मोनार्कियल स्टेट एस्टेब्लिश हुआ था during the time of Mahavir and Gautam Buddha. Next बात करते हैं मल्लाज की। कहा जाता है कि मल्लाज को 500 चीफ्स द्वारा रूल किया जाता था और ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड थी, जिसकी अपनी अपनी एक कैपिटल थी। ये दो कैपिटल्स थी, कुशीनगर जो कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट के आसपास है और दूसरी कैपिटल थी पावा जो कि पटना के आसपास है। मल्लाज में भी शुरुआती समय में विदेहंस की तरह ही एक मोनार्कियल कॉन्स्टिट्यूशन था, बट बाद में ये एक रिपब्लिकन पॉलिटी द्वारा रिप्लेस कर दिया गया। तो यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि मल्लाज और विजी इन 16 महाजनपदों में से दो ऐसी महाजनपद थी जहाँ पर मोनार्कियल रूल नहीं था।
नेक्स्ट बात करते हैं छेदी की। इसकी कैपिटल थी शुक्तिमती और ये आज के ईस्टर्न बुंदेलखंड वाले पार्ट में हुआ करती थी। नेक्स्ट है सुरसेना, जिसकी कैपिटल थी मथुरा और ये आज के उत्तर प्रदेश वाले एरिया में है। अब हम लोग तीन महाजनपद के बारे में एक साथ बात करेंगे। कुरु, जिसकी कैपिटल इंद्रप्रस्थ और हस्तिनापुर थी, पांचाल, जिसकी कैपिटल अहिछत्र और काम्पिल्य थी, और मत्स्य, जिसकी कैपिटल थी विराट। ये तीनों ट्राइबल पॉलिटीज थी जो कि कहा जाता है कि इन सारे महाजनपद में से सबसे पहले से एग्जिस्ट करती थी। कुरु दिल्ली मेरठ वाले रीजन में रहा करते थे और मत्स्य रहा करते थे राजस्थान के जयपुर, भरतपुर और अलवर वाले रीजन में। अब बात करते हैं काम्बोज की, जिसकी कैपिटल थी राजपुरा और ये महाजनपद अफगानिस्तान वाले रीजन में थी। और अगर बात करें गांधार की तो इसकी कैपिटल तक्षशिला थी, जो कि अपने आप में एक लीडिंग सिटी थी और ये एक्सटेंड करती थी अफगानिस्तान की काबुल वैली तक। इसके बाद देखते हैं अस्मक जनपद को, जो कि महाराष्ट्र में गोदावरी रिवर के बैंक्स पर सिचुएटेड थी और इसकी कैपिटल थी पोदाना या फिर पोटली। इसके बाद लास्ट महाजनपद जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है अवंती, जो कि सेंट्रल मालवा और मध्य प्रदेश के एडजॉइनिंग एरियाज में हुआ करती थी। ये भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी। इसकी सदर्न कैपिटल थी माहिष्मती और नॉर्दर्न कैपिटल थी उज्जैन, और इन दोनों कैपिटल में से ज़्यादा इंपॉर्टेंट उज्जैन थी। तो ये थी वो 16 महाजनपद जो कि सिक्स सेंचुरी बीसी के शुरुआती पीरियड में हुआ करती थी। लेकिन with the course of time जो महाजनपद स्मॉल और वीक थी उन्हें या तो बड़ी महाजनपदों ने अपने अंदर मिला लिया या पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। इस तरह मिड सिक्स सेंचुरी बीसी तक सिर्फ चार महाजनपद सर्वाइव कर पाई। ये चार महाजनपद थी कौशल, मगध, अवंती और वत्स। इसके बाद अगले सौ सालों तक इन चार महाजनपदों में पॉलिटिकल हेजेमनी के लिए युद्ध चलते रहे और इस मार काट के बाद अल्टीमेटली मगध विक्टोरियस इमर्ज हुआ और नॉर्थ इंडिया की पॉलिटिकल एक्टिविटी का सेंटर बना। तो ये थी डिटेल 16 महाजनपदों की। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग भारतवर्ष के पहले एम्पायर मगध के बारे में बात करेंगे। इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa App को डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मॉडर्न हिस्ट्री और Ancient History के लिए Bookstawa के प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching this video.